एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक व्यक्ति रहता था जिसका नाम राजा था। राजा बहुत अमीर था, उसके पास ढेर सारी संपत्ति और साधन थे। लेकिन इसके बावजूद राजा हमेशा उदास और असंतुष्ट रहता था। उसे हमेशा ऐसा लगता था कि उसके जीवन में कुछ कमी है। गांव के बाहर एक पहाड़ी पर एक छोटा सा मंदिर था, जहां एक संत रहते थे। लोग कहते थे कि वह संत बहुत ज्ञानी और बुद्धिमान थे। एक दिन राजा ने सोचा कि वह संत से मिलकर अपनी समस्या का हल पूछेगा। राजा संत के पास पहुंचा और अपनी समस्या बताई, महाराज, मेरे पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी मैं खुश नहीं हूँ। कृपया मुझे बताएं कि मैं सच्ची खुशी कैसे पा सकता हूँ। संत ने राजा को ध्यान से सुना और फिर मुस्कुराते हुए कहा, राजा, खुशी पाने के लिए सबसे पहले तुम्हें ये समझना होगा कि खुशी बाहरी चीजों में नहीं होती, बल्कि हमारे भीतर होती है। क्या तुम एक हफ्ते के लिए अपनी संपत्ति और साधन छोड़कर गांव में सबसे गरीब व्यक्ति के साथ रह सकते हो? राजा को यह सुनकर हैरानी हुई, लेकिन उसने संत की बात मान ली। अगले ही दिन राजा ने अपनी सारी संपत्ति छोड़ दी और गांव के सबसे गरीब व्यक्ति मोहन के घर रहने चला गया। मोहन के पास एक छोटी सी झोपड़ी थी और वह अपने परिवार के साथ बहुत साधारण जीवन जीता था। लेकिन मोहन और उसका परिवार हमेशा खुश रहते थे। राजा ने देखा कि वे लोग छोटी छोटी बातों में खुशी ढूंढते थे, एक दूसरे के साथ समय बिताते थे और हर दिन को एक त्योहार की तरह मनाते थे। एक हफ्ते बाद राजा ने महसूस किया कि खुशी वास्तव में बाहरी चीजों में नहीं, बल्कि हमारे अपने दृष्टिकोण और जीवन जीने के तरीके में होती है। उसने मोहन से बहुत कुछ सीखा और संत के पास लौट आया। संत ने राजा की आंखों में चमक देखकर पूछा, राजा, अब तुम्हें सच्ची खुशी का मतलब समझ आया? राजा ने नम्रता से उत्तर दिया, हाँ महाराज, मैंने सीखा कि सच्ची खुशी हमारे भीतर होती है और उसे पाने के लिए हमें साधारण चीजों में खुशी ढूंढनी चाहिए। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि सच्ची खुशी बाहरी चीजों में नहीं, बल्कि हमारे अपने दृष्टिकोण और जीवन जीने के तरीके में होती है। छोटी छोटी बातों में खुशी ढूंढना और संतोषी रहना ही सच्ची खुशी का रहस्य है।